देश की राजधानी दिल्ली में वायु गुणवत्ता धीरे धीरे बेहद खराब होती जा रही है। इससे लोगों का स्वच्छ हवा में सांस लेना दूभर हो गया है। प्रदूषण का आलम यह है कि कई जगहों पर विजिबिलिटी काफी कम हो गई है। वहीं बुधवार को सुबह सुबह धुंध छाने की वजह से राजधानी दिल्ली समेत कई जगहों पर साफ साफ दिखाई देना मुश्किल हो गया। राजधानी दिल्ली में सुबह से धुंध इस कदर छाई हुई है कि लोगों को रास्ता भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा। धुंध ने ऐसी चादर बिछाई कि राष्ट्रपति भवन भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा। साथ ही 43 मीटर ऊंचे इंडिया गेट भी धुएं की चादर से ढक गया।
वो पराली जलाता है उसको खुद कितना प्रदूषण बर्दाश्त करना पड़ता है, पूरे गांव को कितना प्रदूषण बर्दाश्त करना पड़ता है। आसपास के राज्यों की सरकारों ने उनके लिए कुछ भी नहीं किया किसानों के लिए, और किसान अपनी फसल जलाने के, स्टबल जलाने के लिए, पराली जलाने के लिए मजबूर हुआ और वो सारा धुआं पूरे उत्तर भारत में फैल जाता है। तो इस दिशा में पूसा इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर दिल्ली सरकार ने इस बार एक अहम कदम उठाया है। दिल्ली के सारे खेतों के अंदर हम लोगों ने इन पूसा इंस्टीट्यूट ने जो बायो डिकम्पोजर केमिकल बनाया था वो छिड़काव किया। 13 तारीख को छिड़काव किया था, आज 4 तारीख है और आज हम यहाँ पे जब खड़े हैं तो वो पूरा का पूरा सारा पराली गल चुकी है, बिल्कुल खाद में कन्वर्ट हो चुकी है और अब इसकी बुआई का काम शुरू हो सकता है यहाँ पे खेतों के अंदर। तो अब दिल्ली के लोगों ने पहली बार दिल्ली के लोगों ने पूसा इंस्टीट्यूट के साथ मिलके एक समाधान दिया है पराली का, जो अभी तक कहा जा रहा था कि क्या करें क्या करें, हो नहीं सकता, ये है वो है, सब्सिडी, किसी तरह इतना सस्ता समाधान है और इतना अच्छा समाधान है कि पराली जो है वो अब खाद में कन्वर्ट हो रही है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आखिरी साल होगा जब हम ये प्रदूषण बर्दाश्त कर रहे हैं। अब किसी के पास, किसी सरकार के पास कोई बहाना नहीं है अपने किसानों को तंग करने का।
मौसम में बढ़ रही नमी और छा रहे स्मॉग के कारण जनपद की हवा जहरीली होती जा रही है। ऐसे में नागरिकों को सांस लेने में परेशानी होने लगी है। आंखों में जलन भी महसूस हो रही है। दिल्ली में बढ़ता प्रदूषण देखते हुए एंटी स्मॉग गन लगाए हैं, जिसके माध्यम से पानी का छिड़काव किया जा रहा है ताकि लोगों को प्रदूषण से राहत मिल सके। बता दें कि दिल्ली और उसके आसपास के इलाकों में हर साल सर्दियों की आहट होते ही वायु प्रदूषण के स्तर में काफी बढ़ोतरी हो जाती है। वायु प्रदूषण की मुख्य वजह किसानों का पराली जलाया माना जाता है। Bureau report, IANS TV.